नमस्कार साथियों आपके स्वागते इस टेनोंट जी के यूट्यूब चैनल में आज हम उपी शुकला बुक की पेज नमबर पेतालिस डिक्टेशन नमबर प्रशन पत्रह उननिस्तो असी की प्रेक्टिस करेंगे इस डिक्टेशन का समय पांच मिनिट तथा गती असे शब् प्रति मिनिट की रहेगी अब हम डिक्टेशन स्टार्ट करेंगे वान टू थ्री स्टार्ट मानने वर जिस विशय पर चर्चा हो रही है उस विशय का हमारे देश के जन जीवन से हमारे देश के लोगतंत्र से और हमारे देश की कानुन विवस्ता से सीधा संबंध है यही कारण है कि आजादी के बाद और आजादी के पहले इस विशय पर हमारे देश के जो राजनितिग्य और शिक्षा सास्त्री है जो इस विशय में रूची रखते हैं और मान्यवर जो हमारे देश के प्रशाशक रहे हैं उन सबने समय समय पर हमारी जो शिक्षा पद्दती है उसमें आमुल्चूल परिवर्तन की पहल की है इस विशय के बारे में काफी गंभीर चिंतन हुआ है आज भी अगर हम इस इस्तती पर विचार करे की हमारे देश में सिक्षा पद्दती का क्या प्रभाव है तो हम देखते हैं की चारो ओर हमारे जितने भी विश्व विद्याले हैं वे बंद हैं सब जगा जगड़े हो रहे हैं यहां तक की विश्व विद्याले हो मैं हिंसा और नाना प्रकार के जगड़े फैल रहे हैं और ऐसा लगता है की ये शिक्षा का मंदीर नहीं है बलकि हिंसा और उपद्रव के इस्तान बन गए हैं मैं नहीं मानता हूं की इसमें विद्यारतियों की गलती है यहां हमारी सिक्षा पद्दती का दोश है इस प्रकार की सिक्षा पद्दती मैं सुधार होना चाहिए इस प्रकार की विवस्ता हमारे देश के हित में नहीं हो सकती है और उसी का यह कारण है की शिक्षा पद्दती में परिवर्तन के बारे में हमारे यहां गंभीर चिंतन हो रहा है वर्तमान शिक्षा पद्दती अग्रेज राज्य की देन है लाड मेकाले ने हमारे देश में जिस प्रणाली को चालू किया था उसी का थोड़ा बहुत रूप आज भी मौजूद है 1968 में पिछले शाशन ने शिक्षा की एक राश्त्रिय निती की गोशणा की थी और यह निश्य किया था कि समय समय पर सुधार और परिवर्तन होता रहेगा आज वह मांग बड़े जोरों से है कि हमारी एक निश्चित राश्त्रिय निती शिक्षा के संबंद में होगी चाहिए राश्त्रिय निती की गोशणा होनी जरूरी है मैं यह कहना चाहूंगा की राश्त्रिय निती की गोशणा होने के पहले उसका सीधा संबंद जिन लोगों से हैं जिनका जिक्र मैंने उपर भी किया है संसत और जो शिक्षा से संबंदित छेत्र के लोग हैं उनके विचारों को सुनने के बच्चात ही इस पद्दती को लागू करना चाहिए क्योंकि सिक्षा पद्दती एक नाजुक विशय है और इसमें सुधार करने की काफी गुंजाईश है सुधार के परिणाम अच्छे निकलने चाहिए इसलिए बहुत सोच समझ कर नीती निर्धारित की जानी चाहिए तो अमिद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आती है तो इसे लाइक करें चैनल पर नए है तो इसे सब्सक्राइब करें आज के लिए इतना ही जै हिंद जै भारत